हेलो नमस्कार दोस्तो हेल्थ टच में आपका बहुत स्वागत है दोस्तो आज मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ यह एक मरहम है यह हिकलोलीन मरहम इसको कहते हैं और यह हमदर्द कंपनी के आती है दोस्तों ये जो मरहम है ये इस्त्रियों की योनी में जब बहुत अधिक खुजली होने लगती है तब काफी परिसान हो जाती है और इसकी वज़े से रातों को नींद भी नहीं आ पाती है खुजली किसी भी परकार से हो सकती है चाहे वो अंदरूनी खुजली हो चाहे बाहरी बाहरी खुजली बालों में जो जुएं होती है उनके पढ़ने से भी हो सकती है और किसी गंदगी की वज़े से भी हो सकती है और जो अंद्रूनी खुजली होती है वो किसी भी कारण से हो सकती है ये जो मरहम है वो सभी परकार के खुजली में बहुत अच्छा लाब देता है चाहे वो खुजली बाहरी हो चाहे अंद्रूनी हो ये सभी परकार के खुजली में आराम देता है यह इस्त्रियों के प्रजन अंगों की जो खुजली होती है उसके लिए अचूक मरहम है खुजली चाहे योनी के बार ले भाग में हो चाहे अंद्रोनी भाग में और यह चाहे रक्त विकार के से होती हो या बालों की जुए पड़ जाने से होती हो इन सब ये वस्ताव में इस क्रीम का प्रियोग आप कर सकते हैं ये इसका नाम की कलोलीन है MRP भी आप इसे पर देख सकते हैं और ये पुरानी से पुरानी खुजली को भी ठीक कर देती है और इसका एक बात मैं और आपसे कहना चाहूंगा ये जो ओस्दी है अगर रक्त विकार के कारण ये खुजली हुई है तो इसको साथ ही जब आप इसको इसको इस्तमाल करें तो इसके साथ साफी और सर्बत उन्नाब ये 25 मिली लीटर सर्बत उन्नाब और 5 ढकन साफी और अरक सात्रा 125 मिली लीटर एक जगह मिलाकर 6 ml इसका परियोग एक समय में करना चाहिए और ये तब तक आपको करना चाहिए जब तक खुजली पूरी तरीके से ठीक नहीं हो जाती क्योंकि इसके जो ऐसी जो खुजली होती है में दोबारा से हो जाती है इसलिए पूरा कोर्स करें तो अमीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी अगर जानकारी अच्छी लगी है तो लाइक जरूर करें और इस जानकारी को आप अपने दोस्तों के साथ अपने मित्रों के साथ शेयर करें और उनको इस चैनल को सस्क्राइब करवावे और खुद भी इस चैनल को सस्क्राइब करें क्योंकि हम बविश्य में भी ऐसी और भी अच्छे अच्छी जानकारी लेकर आते रहते हैं तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ तब तक के लिए धन्यवाद